नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Only 100 Percent में। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप आलू को छील सकते हैं बहुत आसानी से। जी हाँ, ये बहुत ही कॉमन चीज़ है, लेकिन बहुत सारे लोगों के लिए कॉम्प्लिकेटेड चीज़ भी हो सकती है। जो न्यू कमर हैं या फिर जो स्टूडेंट्स हैं उन्हें आलू छीलने में काफ़ी दिक्कत होती है। तो मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप how to peel potato easily, मैं आपको सारे वो ट्रिक बताऊंगा जिससे बड़ी आसानी से आप आलू को छील सकते हैं। तो चलिए समय न गंवाते हुए शुरू करते हैं, इस आलू को छीलते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम यूज करेंगे दो इक्विपमेंट हम यूज करेंगे, जिसको आम भाषा में पिलर कहते हैं, लेकिन छिलनी भी लोग कहते हैं। और दूसरा हम यूज करेंगे knife, जो kitchen knife है, कुछ लोग इसे भी यूज करते हैं। तो वन बाय वन हम, हम दोनों के साथ में एक्सपेरिमेंट करेंगे और देखेंगे किसके साथ में आलू का छीलना आसान होता है। तो सबसे पहले हम यूज करेंगे चाकू, इसको रखते हैं किनारे। चाकू से जब आपको छीलना होता है तो आपको अगर आलू लंबा है यानी ओवल शेप में है तो आपको सामने वाले हिस्से पे चाकू लगाना होता है, और ज़्यादा धंसाएंगे तो फिर इसका गूदा निकलेगा। इसको बहुत ही पैरेलल रखते हुए सीधे आपको लाना है, देखिए सीधे आपको लाना है, और फिर आपको राउंड शेप में अपने हाथों को घुमाते घुमाते जाना है। यानी चाकू को कुछ नहीं करना है, अपने हाथों को आप घुमाते जाइए राउंड शेप में, राउंड शेप में ऐसे आप करते जाइए, ठीक है। आपको हाथों को, चाकू वाले हाथ को नहीं घुमाना है, बल्कि आपको घुमाना है आपके लेफ़्ट हैंड को, जिसमें आपने potato को कैरी किया है, ठीक है। देखिए आपको आलू को घुमाते जाना है। देखिए एक बार भी छिलका टूटा नहीं, और आप देख सकते हैं कि पूरा का पूरा आलू बड़ी आसानी से छील जाएगा। ये देखिए, ठीक है, मैक्सिमम आलू छिल चुका है। देखिए ये देखिए, आप अगर knife वाले हैंड को घुमाएंगे, रोटेट करेंगे तो इसमें दिक्कत होगी और हो सकता है कि आपके हाथ भी कट जाएं। दो चीज़ों का ध्यान रखना है आपको। लेफ़्ट हैंड जिसमें आपने आलू को, potato को कैरी किया है, उसको आपको घुमाना है, हल्के हल्के घुमाना है। जिस मोशन में आपका knife आ रहा है उसके अपोजिट में आप इसको थोड़ा सा फोर्स करना है। तो आप देखेंगे कि आलू यहाँ पे हमने बड़ी आसानी से चाकू के साथ में छील लिया। तो ये ट्रिक है दोस्तों चाकू के साथ में potato को पील करने का। देखिए ये पूरा आलू आप, आपके सामने हमने छील चुका है, ठीक है। अब हम दोस्तों अगला एक्सपेरिमेंट करेंगे इस पीलर के साथ में, जो कि ख़ास तौर पे छीलने के लिए ही आता है। और इसके साथ हम एक दूसरा आलू लेते हैं।
और इससे हम छीलने का प्रयास करते हैं। ये बहुत ही आसान है कंपेयर टू इस knife. चाकू की अपेक्षा काफ़ी आसान होता है छीलना। ये कई तरह के डिज़ाइन में आता है, हालांकि ये बहुत ही फेमस डिज़ाइन है। आपको इसको भी हाथ में, राइट हैंड में potato को लेना है, लेफ़्ट हैंड में आपको पीलर लेना है। याद रखिएगा लेफ़्ट हैंड में आप लेंगे तो प्रॉपर आप फोर्स इस पर दे पाएंगे। आलू को सीधा पकड़िए और इस पीलर को लगा के यहाँ देखिए, और आपको ये जो थंब है लेफ़्ट हैंड का उसको आलू के दूसरे हिस्से पर रखना है और इसको नीचे स्वैप करना है। देखिए उसके बाद से बस आपको आलू को रोटेट करते जाना है, रोटेट करते जाना है। आप देखेंगे कि आपका, देखिए कहीं पे भी आपको चाकू इस छीलने वाले यानी इस पिलर वाले हाथ को नहीं घुमाना है, इस आलू को ही रोटेट करना है। दोनों कंडीशन में आपको आलू को ही रोटेट करना है। देखिए इससे बड़ी आसानी से आप बड़े से बड़ा और छोटे से छोटा, देखिए मैं क्या कर रहा हूँ, मैं आलू को यहाँ पे रोटेट कर रहा हूँ। आपने देखा था कि चाकू से भी मैं छील रहा था तो मैं अपने आलू वाले यानी इसमें आलू को पकड़ रखा था उसी को मैं घुमा रहा था, देखा आपने। अब हम यहाँ लगाएंगे और इस आलू को देखिए, देखा आपने, बड़ी आसानी से आप इससे भी छील सकते हैं। हालांकि दोनों के साथ में आप छील सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आपने अगर इस वीडियो को प्रॉपर देख लिया तो आप समझ गए होंगे कि बड़ी आसानी से आप potato को छील सकते हैं, छीलनी की मदद से भी और knife की मदद से भी। देखिए दोस्तों, बहुत जल्दी जल्दी आप इससे छील सकते हैं, इससे आप बहुत जल्दी छील सकते हैं। और इसमें फ़ायदा एक ये होता है कि इसके साथ में ज़्यादा गूदा नहीं निकलता, आप इससे बड़ी आसानी से देखिए, बस एक तरफ का हिस्सा बचा है, इसे भी हम यहाँ से बस इसमें थोड़ा सा दिक्कत ये होगा कि जो आलू के अंदर में स्ट्रक्चर बन गए हैं, गड्ढे बन गए हैं, उसके अंदर से निकालने में से भाई पूरा आलू छिल चुका है, लेकिन जो गड्ढे वाला हिस्सा है इसमें ये पीलर काम नहीं करेगा। इसके लिए आपको चाकू की ही मदद लेनी पड़ेगी। लेकिन अगर आपका आलू पूरी तरह से सरफेस उसका क्लीन है तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। तो कुछ इस तरह से दोस्तों आप बड़ी आसानी से आलू को छील सकते हैं चाकू और चाकू और छिलने की मदद से। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कैसे आलू को छीलें। अगर दोस्तों जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और अगर आप इस तरह के और भी वीडियो देखना चाहते हैं तो कमेंट करिएगा। मिलूंगा फिर अगले वीडियो में कुछ और ऐसे इन्फॉर्मेशन के साथ। दोस्तों अगर आप नए हैं तो चैनल को Subscribe करना मत भूलिएगा। नीचे लाल रंग का आपको Subscribe का बटन दिख जाएगा, उसके बगल में घंटे का भी आइकॉन होगा, उस पर भी क्लिक कर दीजिएगा। मिलूंगा फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye दोस्तों।